हम पढ़ रहे थे हरी घास पर क्षण भर, लेखक हैं अज्ञेय। इसका अगला हिस्सा अब शुरू करते हैं। देखो थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। आओ बैठे इसी ढाल की हरी घास पर, माली चौकीदारों का ये समय नहीं है और घास तो अधुनातन मानव मन की भावना की तरह सदा बिछी है, हरी न्योतती कोई आकर रोंदे। यानी नायक नायिका को बोलता है, आओ बैठते हैं गार्डन में थोड़ी देर बातें करते हैं, अभी कोई है भी नहीं यहाँ पे, माली चौकीदार बाकी लोग नहीं है, तो आओ बैठते हैं। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम। हमने देखा था कि वो नायिका को याद दिलाता है कि हम कहाँ कहाँ मिले थे, किस किस जगह मिले थे, और बोलता है कि हम एक दूसरे को भूल जाएं। देखो यहाँ लिखा है साफ <clears throat> साफ, धूल भरे पथ पर जहाँ हम साथ चले थे, आषाढ़ का महीना था, झील में साथ तैरे थे, पेड़ की छाया में खड़े थे, चेहरा घाम यानी गर्मी से लाल हो गया था, पसीने की बूंदें जम जम गई थी बालों बालों की लटों पर, चीड़ों के वन में साथ चले थे, घोड़ों पर साथ चले थे, नदी के पास साथ चले थे, भर्राई हुई सिटी स्टीमर की यानी रेल में साथ चले थे, बांस का शहद खाया था और बबूल की वो गंध हम साथ महसूस की थी हमने। तो ये सारी चीज़ें वो याद दिलाता है। अब यहाँ से पढ़ते हैं हम। झरा रेशम शिरीष का, याद करो शिरीष के पेड़ के नीचे हम थे और एक रेशम सा, रेशम रेशम किससे बनता है? कीड़ों से बनता है। और कीड़ा कहाँ होता है? शहतूत के पेड़ पे होता है। तो यहाँ बोलता है लेखक, रेशम शिरीष का कविता के पद, शिरीष के पेड़ के नीचे रेशमी उसकी छाया में, रेशम की जैसी उसकी छाया में कविता के पद जब मैंने गाए थे तुम्हारे लिए, याद है? मस्जिद के गुंबद के पीछे डूबता सूर्य धीरे धीरे, जब हम मस्जिद के पीछे मिले थे, मस्जिद के गुंबद के पीछे मिले थे और सूरज धीरे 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 डूब रहा था, याद है? झरने के चमकीले पत्थर, मोर मोरनी, जब याद है जब हम झरने पे गए थे और उसके पत्थर चमक चमकने वाले पत्थर जब हमने देखे थे, महसूस किए थे, और याद है वो मोर और वो मोरनी, घुंघरू, याद है संथाली झूमर का लंबा कसक भरा आलाप, जब संथाल जो आदिवासी हैं वो जब अपने वाद्य यंत्र बजा रहे थे, झूमर आदि, उनका एक लंबा सा आलाप याद है? रेल का आह की तरह धीरे धीरे खींचना, जब रेलगाड़ी जैसे कोई दर्द कोई आह निकाले मन से, वैसे रेल का इंजन रेल को खींचता है धीरे धीरे धीरे।
लहरें जो हमने साथ देखी थी, आंधी और पानी जब आए थे तब हम साथ थे। नदी किनारे की रेती पर बित्ते भर की छां झाड़ की। जब हम नदी के किनारे थे, एक झाड़ का पेड़ था बित्ते भर का, ठिगना सा, छोटा सा, एक बालिश्त भर का, और उसकी छाया हमने देखी थी। अंगुल अंगुल नाप नाप कर तोड़े तिनकों का समूह। एक एक इंच इंच हमने तिनके तोड़े थे और उनका समूह बनाया था। नाप नाप कर तोड़े थे एक एक इंच के तिनके। देखते हैं कि हम बैठते हैं तो साथ में तो खेलते हैं, कोई कोई तिनका होता है, कोई लंबा डंडा होता है, छोटा पतला तो उसको हम तोड़ के बराबर के नाप लेते हैं, डंडियाँ बना लेते हैं। वैसे ही ये बताता है कि जब हमने अंगुल अंगुल नाप नाप कर तिनकों का समूह बनाया था, तोड़ा था, जब लू चल रही थी तब हम मौन थे। क्या तुम्हें याद है? देखो, याद कर सके अनायास। मैं इन सबको याद करना चाहता हूँ। हम दोनों इसको याद करें। अनायास। अनायास इसका मतलब है कि ऐसा नहीं कि हम, अरे तो याद है क्या? अरे यार थोड़ा सा याद है, ऐसा नहीं। अनायास यानी बिना प्रयास के। अनायास का अर्थ है बिना प्रयास के। तो ऐसा नहीं है कि इसमें याद करना पड़े, यार तुम्हें याद है हमने ये किया था, ये किया था, ऐसा नहीं है। अपने आप याद रहे वो, ये कोई भूलने की चीज़ है क्या? बिना प्रयास के याद आए, अनायास याद आए। और न माने हम अतीत के शरणार्थी हैं। और कोई ऐसा नहीं माने हमें कि हम अतीत के शरणार्थी हैं, यानी हम अतीत में जीते हैं, यानी हमें, हम, हमें वर्तमान में जीना नहीं आता, या हम भविष्य के बारे में नहीं सोचते, हम केवल अतीत को लेके बैठे हैं, ऐसा कोई ना माने। हम हमारे साझे की चीज़ों को याद कर रहे हैं, हमारे दोनों की मिली जुली चीज़ों को याद कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम हम इतिहासवादी हैं, पुराणपंथी हैं, पुरातन पंथी हैं, या पुरानी चीज़ों में पड़े रहते हैं, वर्तमान को जीना नहीं जानते। स्मरण हमारा जीवन के अनुभव का प्रत्यावलोकन हमें न हीन बनावे। और जब हम अपनी चीज़ों को याद करें, स्मरण यानी याद करना हमारा, यानी हम दोनों जब याद करें हमारे अतीत की चीज़ों को, यानी हम दोनों जब याद करें हमारी अतीत की चीज़ों को, तो क्या नहीं हो? स्मरण हमारा जीवन के अनुभव का प्रत्यावलोकन हमें न हीन बनावे, यानी हम अपने आप को हीन नहीं समझे, कमज़ोर नहीं समझे।
देखो, ये बड़ी बात है। अगर आप कुछ गलत करते हो तो आपके अंदर हीन भावना आएगी। हीन भावना आने के कई कारण हैं, लेकिन हमें लगता है कि यार हमने तब ये गलत किया था तो हमारे अंदर एक फीलिंग्स आएगी, हमारे अंदर एक भावना आएगी, जिसको बोलते हैं हीन भावना। तो स्मरण हमारा जीवन के, ये हमें हीन नहीं बनावे, यानी अपने आप को हीनता बोध से नहीं भर लें कि यार हमने कुछ गलत किया था किया था या नहीं किया था। तो ये चीज़ें हमें हीन हीन भावना से नहीं भरें। प्रत्यभिमुख होने के पाप बोध से कि यार वही चीज़ें आज हमारे सामने आ रही है, प्रत्यभिमुख यानी हमारे सामने आना, तो हमें कोई पाप नहीं किया या हम कहीं मिल रहे हैं या नायक और नायिका कहीं मिल रहे हैं तो ये कोई पाप नहीं है, ये पाप बोध नहीं है, तो हमें हीनता नहीं आए, कोई पाप बोध नहीं आए कि हमने तब ये चिपके काम किया था। तो हमें ये फीलिंग्स ऐसी नहीं आनी चाहिए, पाप बोध नहीं आना चाहिए, हीनता नहीं आनी चाहिए ना। आओ बैठो क्षण भर, आओ बैठो और याद करो उन चीज़ों को, और याद करते हैं तो फिर हीन भावना नहीं आए और कोई पाप बोध नहीं आए कि हमने कुछ गलत किया है या पाप किया है या हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसा मत ना सोचा जाए। हाँ, आओ बैठो क्षण भर। देखो इसमें बार बार आता है क्षण भर, ये बहुत काम की चीज़ है। दो बार तो यही आया है क्षण भर। तो ये पूरी की पूरी जो आधुनिक कविता है और जो नई कविता है उसकी विशेषता है क्षणवाद, क्षणवादी कविता। ये दो जगह क्षणवाद आया है। तो क्षणवादी कविता का मतलब हुआ जहाँ हर पल वर्तमान को जीने की, हर पल को भोग लेने की आकांक्षा हो, इच्छा हो, वहाँ पे क्षणवाद होता है। आओ बैठो क्षण भर तुम्हें निहारूं, ये क्षण हमें मिला है नहीं नगर सेठों की फैयाजी से। ये पल हमें मिले हैं, किसी की दान में नहीं मिले हैं, किसी सेठ ने, नगर के सेठ ने हमें दान नहीं दिया। हमें मिला है यह अपने जीवन की निधि से ब्याज सरीखा। हमने अपने जीवन के खान से, अपने जीवन के खजाने से ब्याज के जैसे इसको लिया है। ये ब्याज है हमारा, हमारे जीवन का, जीवन के मूलधन का, जीवन की निधि से, जीवन के खजाने से हमने इसको चुराया है, जीवन के खजाने से हमने इसको बचाया है। तो किसी सेठ की कृपा नहीं है ये, फैयाजी यानी कृपा। फैयाजी यानी कृपा। कृपा या अनुकंपा। तो किसी नगर के सेठ की कृपा से हमें नहीं मिला है ये। ये तो हमने हमने जीवन से लिया है, चुराया है, छीना है, या समझो कि आपने जीवन से बचाया है ये पल। आओ बैठो, क्षण भर तुम्हें निहारूं। आओ बैठो, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ एक पल। अपनी जानी एक एक रेखा पहचानूं, मैं तुम्हें जानता हूँ, लेकिन तुम्हारे चेहरे पे जो रेखाएँ हैं इनको मैं दोबारा पहचानना चाहता हूँ। देखो दो शब्द आए हैं, निहारूं और पहचानूं। जानूं, ये जानी हुई और पहचानी हुई है ना। मैं तुम्हें जानता हूँ, मैं तुम्हें पहचानता हूँ। तो जाने हुए को दोबारा जानना पहचानना है। आप पहले से जानते हो लेकिन उसको दोबारा जानते हो, उसको पहचानना बोलते हैं। जानते हो लेकिन ठीक से याद नहीं आ रहा है, कोशिश करने पे फिर वो याद आ जाए तो उसको बोलते हैं पहचानना। अरे मैंने तुम्हें देखा है लेकिन यार पहचान नहीं पाया, यानी पहले से जानते हो उसको लेकिन वो दोबारा जानने को बोलते हैं पहचानना। इस पे वक्त की वजह से धुंध जम जाए यादों पर, फिर उसको दोबारा रिकॉल करे, याद करे, उसको दोबारा जान जाए तो उसको बोलते हैं पहचानना। जान पहचान यानी जो पहले से जानते हैं उसको दोबारा जानना पहचानना होता है। अपनी जानी एक एक रेखा पहचानूं, मैं तुम्हारे चेहरे की सारी रेखाओं को जानता हूँ लेकिन मैं इनको दोबारा पहचानना चाहता हूँ। जानी हुई रेखाओं को दोबारा पहचानना। चेहरे की, तुम्हारे चेहरे पे जो रेखाएँ हैं, आँखों की, तुम्हारी आँखों में जो रेखाएँ हैं, तुम्हारी आँखों में जो मैं देख सकता हूँ, अंतर्मन की, और तुम्हारे मन में जो रेखाएँ हैं, तुम्हारे मन में जो भावनाएँ हैं, तुम्हारी आँखों में जो भावनाएँ हैं, और हमारे साझे की अनगिन स्मृतियों की, हमारे साझे यानी एक साथ, अनगिन यानी अनंत, बहुत ज़्यादा स्मृतियाँ यानी यादें। इसका मतलब ये है कि ये कोई पहली बार नहीं मिल रहे गार्डन में, ये कई बार मिल चुके हैं पहले अलग अलग जगह पर। और बताता भी है लेखक कि हम वहाँ मिले थे, वहाँ मिले थे, वहाँ मिले थे, आओ इस गार्डन में बैठते हैं दोबारा, माली और चौकीदार नहीं है। तो ये कोई नए नए प्रेमी नहीं है, ये कई बार मिल चुके हैं पहले, इसलिए बोलता है कि मैं तुम्हें जानता हूँ, दोबारा पहचानता हूँ, देखता हूँ तुम्हारी आँखों देखता हूँ, तुम्हारा मन देखता हूँ, तुम्हारे चेहरे को देखता हूँ, और हमारी जो अनगिन यादें हैं उनको देखना चाहता हूँ, आओ मेरे पास बैठो।
झिझक नहीं हो हमें कि निरखना दबी वासना की विकृति है। और देखो, आप देखते हो नायक और नायिका, महसूस करो इसको, एक दूसरे की तरफ़ देखेंगे तो हल्की सी झिझक होगी, शर्म होगी, लेकिन ये मना करता है, झिझक नहीं नहीं होनी चाहिए। और ये भी नहीं सोचना चाहिए कि मैं तुम्हें देख रहा हूँ तो मेरे अंदर वासना भरी है, दबी हुई वासनाएँ, मेरी इच्छाएँ हैं, मेरी वासनाएँ हैं, ये मेरा शुद्ध प्रेम है। जिसको मत कि मैं कामी हूँ, कामुक हूँ, वासना भरी है मेरे अंदर, ये सोच के झिझको मत, मैं तुम्हें शुद्ध प्रेम से देख रहा हूँ। आगे की कविता अगली क्लास में। धन्यवाद।